Hello and welcome to the EconoFair. मैं केश मिश्रा आप सभी का अपने चैनल EconoFair पर स्वागत करता हूं। जी हां, मैं बता रहा हूं Subi Reef के बारे में, जो south China Sea में स्पार्टले ग्रुप आइलैंड का पार्ट है। उस Subi Reef को china ने क्या किया है, पूरा मिलिटराइज्ड कर दिया है। china हमेशा से जो है क्लेम करता रहा है अपने जो है पूरे south China Sea रीजन पे, और इस पे और देशों का भी क्लेम रहा है, उनके क्लेम को हमेशा नकारता रहता है। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे अभी हाल ही में south China Sea में फिलीपींस के साथ भी विवाद हुआ था, उसके साथ मारपीट भी इनके जो है जो शिप वाले थे कर ली, इवन मतलब वो फिलीपींस की एक शिप थी उसके ऊपर ले जाके अपनी शिप चढ़ा देते हैं, ठीक है। और यहाँ तक कि आपने अभी मैंने पढ़ाया था कि एक मॉन्स्टर शिप इसने लॉन्च किया है जिसकी विस्थापन क्षमता सबसे अधिक है, ठीक है, ये वहां पे जो है तैनात किया है इसने। तो आप देखिएगा सूबी आइलैंड रीफ की मैं बात कर रहा हूं। देखो जो बेसिकली जो स्पार्टले आइलैंड है, स्पार्टले आइलैंड के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे कि इस पे china, ताइवान, फिलीपींस, ब्रुनोई और बाकी मलेशिया के साथ साथ Vietnam भी इस पे क्लेम करता है। लेकिन इस स्पार्टले आइलैंड के जो ग्रुप ग्रुप ऑफ आइलैंड है ये, इसमें जो है एक बहुत बड़े भाग पर china ने ऑलरेडी कब्जा कर रखा है और साथ ही उसको मिलिटराइज कर दिया। वहां पे वहां पे उसने एयर बेसेज बना दिए हैं, वहां पे उसने मिलिट्री कैंप बना दिए हैं, वहां पे बहुत सारी चीजें इसने जो है कर रखी है। अभी हाल ही में जो न्यूज आई है, china लगभग तीन हजार हेक्टेयर से ज्यादा जमीन पर वहां कब्जा किया है, वहां पर एयर स्ट्रिप बनाई है, वहां पर हार्बर्स बनाए हैं फॉर वॉरशिप्स, ठीक है, इस तरह से जिससे वहां पे जरूरत पड़ने पर वो वॉरशिप्स को उतार सके, ठीक है, उतार सके। और बहुत मतलब पूरा साउथ china, देखिए ये आपको जो दिख रहे हैं ये सारे एक्चुअल में चाइनीज स्पार्टले आइलैंड ग्रुप में है, और वो सारे जो हाईलाइटेड आपको दिख रहे हैं, ठीक है, जो चमक रहे हैं, china ने इन सारे ग्रुप्स पर किसी ना किसी बहाने से मतलब इन सारे आइलैंड पे कब्जा ऑलरेडी जमा चुका रखा है। ये पूरे south China Sea पर क्लेम करता है और बाकी देशों जो उससे लगे हुए देश हैं उनके सभी के हितों को नकारता है china, ठीक है। देखिए इस तरह से आप देख रहे हैं कि रडार और हर तरह की इसका जो पूरा रीफ है, देखिए रीफ पर इसने किस तरह से कंस्ट्रक्शन किया हुआ है, आप बहुत अच्छे से देख रहे होंगे। ये सारा कंस्ट्रक्शन जो आपको दिख रहा है ये Subi Reef पर है, ठीक है। देखिए कंस्ट्रक्शन किस तरह से इसने, आप देख रहे हैं कि इसने एयर स्ट्रिप भी बना रखी है, देख रहे हैं एयर स्ट्रिप भी बना रखी है, बहुत ज्यादा मतलब इसने वहां पर मिलिटराइज कर रखा है इस चीज को, पूरे रीफ को। आप देखिए बहुत ध्यान से देखिए पूरा कितना सारा कंस्ट्रक्शन इसने वहां रीफ पे कर रखा है। और यही नहीं, और भी जैसे मिस्चीफ रीफ हैं, ये सारे जो हैं इन सभी रीफ पर भी इसने यही हाल कर रखा है। देखिए आप china का कंस्ट्रक्शन कितना जबरदस्त कंस्ट्रक्शन china ने कर रखा है, पूरा का पूरा रीफ कब्जा कर लिया है और वहां पर पूरा उसको मिलिटराइज कर दिया है कि जिससे आपात स्थिति में किसी देश के साथ उसको युद्ध करना हो तो वो तुरंत वहां से जो है अपनी सब चीजें इक्विपमेंट्स, मिसाइल्स, रॉकेट्स और ये सब लॉन्च कर सके और बाकी वारशिप्स भी जो है वहां से आगे भेज सके। ठीक है, तो बेसिकली अभी उसका देखो south china sea से अगर मैं बात करूं तो जो इंडियन ओशियन है वो पास पड़ता है और इंडियन ओशियन पर अपना दबदबा बनाने की कोशिश करता रहता है। ये भी कर रहा है, अमेरिका भी आजकल कर रहा है। तो ये बेसिकली उसी का पार्ट है, ये चाहता है south china sea से वहां का अप्रोच इसके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा आप लोग। धन्यवाद।